ये वीडियो completely educational purpose के लिए है और कुछ भी खरीदे या बेचें तो जो आपके लिए अच्छा है वो कीजिए और ये वीडियो किसी भी तरह का recommendation नहीं है नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में सबसे पहले आपको क्या देखने को मिलने वाला है उसके बारे में बात कर लेते हैं सबसे पहले यहाँ पे हम comparison करेंगे SBA small cap का बाकी small caps के साथ ठीक है किस तरह का return ये दे रहा है हमें form decision ले पाएं और विसी बात है जब आप अपना decision ले तो आप अपने advisor से अपने distributor से जरूर help लें ठीक है और अपना analysis खुद जरूर करें और आगे बनने से पहले एक चीज बताऊना कि यह मेरा favorite fund house है SBA mutual fund ना सबसे consistent mutual funds रहते हैं लेकिन हाँ एक चीज और बता देता हूँ कि अगर मैं कोई चीज बोल रहा हूँ ना कि यार मेरी favorite है या मुझे बहुत अच्छा लगा इनके काम करने का तरीका या मुझे बहुत सारी चीज अच्छी लगी तो वो इसलिए नहीं होता कि मेरे emotions उस side है मुझे numbers दिखते हैं अच्छे लगते हैं और ये चीज बार-बार होती है तो एक चीज पसंद आ जाती है कि ठीक है यारी चीज अच्छी है अगर ये numbers मुझे लगातार नहीं दिखेंगे तो obviously बात है कि वो जो attachment है ना इन fund से कि हाँ ये अच्छे fund होते है SBA के वो नहीं रह आई थी जहां पर हमने fund house के according अलग-लग mutual funds बताये थे अलग-लग categories में बताये थे तो वो आप जाके video check out कर सकते हैं और अब यहां पर start करते हैं सबसे बहले screen पे लेग चलता हूं और आपको दिखाता हूं कि कहां पे किस के साथ comparison है यहां पे Nippon India Small Cap, Quant Small Cap, Union Small Cap और SBA Small Cap ये 4 Small Cap हैं और मैंने union fund क्यों add किया है ये बहुत बड़ा secret है और इस video से सिर्फ आपको SBA Small Cap का review नहीं मिलने वाला और भी बहुत कुछ जानने को मिलने वाला है तो आगे देखते रहिए ठीक है अब long term में तो ठीक है सबने अच्छे return दिये हैं जितने returns का gap है ना 2-4-5% का इतना आ ठीक है आप catch क्या कर सकते हो आप ये catch कर सकते हो कि यहां पर ये 15% है ना और यहां ये 31% है तो ये तो आप catch कर सकते हो 16% का difference ये हमें नहीं चाहिए ठीक है और जिन लोगों ने पिछली बार बहुत सारे funds आड़ लिये थे ना SBA, AXS ये वो तो उनको ना तो ये return ना ये return अ दो fund है यहां पर आपके पास SBA small cap और कोई भी XYZ small cap तो क्या आपने गलती करी या सिर्फ SBA उठा के अपने गलती करी ये बहुत बड़ा question mark है आपने ठीक है हाँ अगर numbers की बात करें तो हमारा decision उतना अच्छा साबित नहीं हुआ अगर आपने सिर्फ SBA small cap रखाट 2023 में अप तो market जब उतल पुतल हो रही होती है तो इस तरह के fund बहुत काम आते हैं ठीक है आपके portfolio में है ये अच्छी बात है शारपे ratio ठीक है 1.83 है beta काफी अच्छा है सौटीनो ओके है ओके मतलब बाग की सबसे बहतरीन है और alpha उतना ज्यादा high नहीं रहा alpha थोड़ा सा नीचे आ गया है ठीक है एक और चीज जिसमें अच्छी है कि top 3 में आपको financial sector नहीं मिलता top 3 छोड़ो top 5 में नहीं मिलता यह मैं आपको बाद में detail में दिखाऊंगा उसके होगा 8 यानि कि just अगर 100 fund है तो पूरे साल में सिर्फ 8 fund change किये जाते हैं यह trust है मतलब ऐसा नहीं है कि returns नहीं मिल रहे तो trust बिलकुल चला गया और इन्होंने उथल पुथल शुरू कर दी mostly funds के साथ होता है कि turnover ratio बढ़ जाता है अगर returns नहीं आते तो ठीक है मैं आपको हमेश quality की बात कर रहा हूँ आपने यह ले लिया होता कि यहार मेरा expense ratio यहां तो half percent बच रहा है आपने यह half percent तो बचा लिया लेकिन last one year में इसका return 23% है मेरे भाई ठीक है और यहां पे इसका अगर मैं यहां नीचे दोनों को minus कर दू ना 5 years के time span पे भी यहां पे मैं one minus कर दू तो 23 point 6 यानी कि 23.6 आ गया और मैं यह half minus करू तो 22.90 तो भी आप ज्यादा expense ratio दे के भी यहां पे ज्यादा return generate कर रहे हो ठीक है तो बहुत महान expert जो लोग बैठे है ना थोड़ा कम सुना करो सब की कि हाँ expense ratio से आपके returns बहुत बढ़ जाएंगे कुछ नहीं बढ़ने वाला जब जब तक आपके fund की quality अच्छी नहीं होगी जब तक आपको यह नहीं बता कि आपको किस fund से कहां से कब निकलना है और हाँ अगर आपको लगता है कि आपका portfolio हम manage करें तो उसके लिए आप screen पर दिये गए number पर whatsapp कर सकते हैं और आपका portfolio हम manage करेंगे ठीक है यह last मतलब फिर कु कुछ दिन का gap आजाएगा ठीक है तो hopefully आप इस चीज का फायदा उठाएंगे और at least इतना तो कर सकते हैं कि अगर आप जानना चाहते हैं तो at least आके हम बात तो कर सकते हैं कि ठीक है क्या services है और आपको किस तरह से बहुत जादा benefit होता है ठीक है तो यहां पे अगर और नीच को बीट नहीं कर पा रहा और बहुत बड़े margin से नहीं पीछे है ठीक है इसको हम डिटेल में और जादा देखेंगे आगे और यहां पे अगर sector वगएरा को देखें थोड़ा सा नीचे जाएं तो इसके trailing returns की अगर मैं बात करूं तो यहां पे खराब रहे हैं जब market ही इतन category average इतना गिर गया है तो वन मंत में यहां तो यह गिरना ही था ठीक है थ्री मंत में काफी उतल पुतल रही है इसने return नहीं दिये category average ने दिये है ठीक है ऐसी market में बेर मार्केट में जब most of the funds return नहीं दे रहे अच्छे-चे funds return नहीं दे रहे तो यह short term का comparison कुछ खास नहीं होत ठीक है हाँ अगर मैं यहां से comparison करूँ 5 years कि यह सब जगा मुझे पीछे होता हुआ दिखाई दे रहा है 10 साल में और वो क्यों है trailing returns ना सारे change हो जाते हैं अगर थोड़ा बहुत performance भी खराब हो तो main बात होती है rolling return की rolling return आप देखो भाई इसके कहीं पे भी ऐसा कुछ नहीं है कि यह पीछे हो बहुत बढ़िया प्रदर्शन और बहुत बढ़िया तरीके से इसने आगे ही रहा है last quarters की बात करें तो यह category average से बहुत ज़्यादा पीछे नहीं रहा है ठीक है गिरते वक्त थो तो अच्छा चड़ा था तो यहां तक तो इसका golden period था ठीक है यह last one year last four quarter last October से यह खराप perform कर रहा है 2022 से ठीक है अभी इसको हम दो quarter और देख सकते हैं तो पहला जिन लोगों के portfolio में इसकी SIP चल रही है भाई चलने दो SBI बहुत trusted fund है एक साल की performance पे इसको बहार निकालना बे को लग रहा है तो आप इसके साथ किसी और SIP भी start कर सकते हैं दो small cap दो से ज्यादा मत रखिएगा portfolio में मन्थली की बात करें तो जुलाई वाला मन्थ इनका ठीक रहा था अप्रेल वाला थोड़ा सा ठीक रहा था फैब वाला थोड़ा सा ठीक रहा था लेकिन positive सिर्फ अभी Mining, Chemicals, Construction, Financial देखो मैंने बोला था ना Top 5 में भी नहीं आता है 1,2,3,4,5,6,7 Top 8 में आता है मदब Top 7 में भी नहीं है तो 5.29 है और अगर थोड़ा सा और नीचे जाओं तो हम यहां देखते है कि Financial सेक्टर में नॉर्मली कितना पैसा डलता है category average में देखिए और यह कितना डाल के इसी strategy से हमेशा इसने returns कमाए है तो आप यह नहीं बोल सकते कि यार हाँ अगर यह उल्टा चल रहा है तो return भी कम दे रहा है last changes जब होते ही नहीं है तो क्या इसने change करना है तो बस जो अलड़ी इनके पास fund है उसमें से थोड़ा बहुत selling हो गई थोड़ा बहुत नहीं बा रहा है blue star हो गया और बाकी नीचे बाकी funds देख सकते हैं stocks देख सकते हैं अब यहां पर आ जाते हैं किस category में इसको डालना चाहिए अगर आप already sip चला रहे हैं तो आप six month तक और wait कर सकते हैं इसको change करने की बजाए ठीक है अभी sip चला लिजिए redeem का तो सवाली पैदा नहीं हो अगर आप नहीं S.I.P करना चाहते हैं तो इसको लेने का सवाल नहीं पैदा होता तो आप कुछ भी ले सकते हैं जैसे मैंने उपर union का फंड दिखाया था अगर आप short term के लिए ले रहे हैं तो union हो गया अगर आप long term के लिए ले रहे हैं तो quant हो गया quant के साथ आप टाटा रख सकते हैं बहुत सारे options मिल जाएंगे और जल्द ही mission 2024 जो शुरू हुआ हुआ है उसके अंदर भी मैं best small capital videos ले के आऊँगा ताकि आपको वहाँ पे फायदा हो अभी तक काफी categories वहाँ पे add हो चुकी हैं और यहां तक आए हैं तो चैनल को subscribe जरूर क की तेगा